हेलो फ्रेंड्स मैं आपको स्वागत करता हूँ अपने चैनल कम्पिटेटिव तैयारी विच सनत पे आज मैं आपके लिए जिग्राफी का पहला टॉपिक लेके आया हूँ यूनिवर्स के उपर पहला टॉपिक है और जैसे कि आपको दिख रहा है इससे बाहर और कुछ नही मतलब यह आप कवर कर लो खुद का मेरा नोट्स है मैं बनाया हूँ आपके लिए तो इससे आप पढ़ लो जो इंपोर्टेंट है वो आप नोट कर लो और आपको हर एक्जाम में कुष्चिन देखने को मिलेगा और इसका टॉपिक अच्छे से कर लेंगे हम इसके बाद हो यह पहला टॉपिक है देखिए जेग्राफी का तो पहले हम कुछ बाते जान लेते हैं जैसे कि हम लोग जिस अर्थ में रह रहे हैं वो अर्थ कैसे बना था मतलब उसका स्ट्रक्चर कैसे था पहले वो कैसा था किस तरह से वो एवो इवल्यूशन हुआ उसका मतलब उसका किस मैनर में हुआ किस तरह से हुआ और होके वो अभी आज प्रेजेट में कैसे फॉर्मेशन हुआ उसका मतलब पहले वो कैसे था और आज जो इस टेज में है हमारा प्रिथ्वी तो वो किस स्टेजों से गुजर के आया है तो उसके बारे में बेसिक कुछ जानकरी जान ले कि यह दे से यहां पर देख्यें हैं कि पहले आका आया अर्थ बना मतलब पहले जो अर्थ था हमारा वह एक फुटबॉट刑 के जैसे था दीखिए यहां पर दीख रहा है आपको फुटबॉल के जैसे था हमारा अर्थ तो अर्थ पहले फुटबॉल के तरह था और वो एक सी के उपर तहर रहा था मतलब फ्लोटिंग था जैसे गेंद मतलब बॉल एक फ्लोट करता है समंदर के उपर वैसे एक सी के उप थे और वो फ्लोट कर रहा था कहां पे पैंधालासा सी में तो पैंधालासा का जो सागर है उसके उपर अर्थ यह फ्लोट कर रहा था इसके बाद क्या हुआ खुछ नैच्छुरल phenomenon हुआ, natural phenomenon मतलब प्राकृतिक बदलाव हुआ जिसके कारण अर्थ क्या हुआ, change हो गया अर्थ transform हो गया, किस save में transform हो गया, दो parts में transform हो गया, दो parts में यह आपको दीख रहा होगा, मैं zoom कर दे रहा हूँ यह देखिए दो parts में transform हो गया, पहला part है आपका, Angara land और इसको क्या बोलते हैं, Laurentia यह आपको दीख रहा है, Laurentia इसको हम बोलते है Laurentia, Angara land और Laurentia और यह पहला टुकड़ा बन गया हमारा और दूसरा टुकड़ा जो बन गया यह वाला इसको हम बोलते हैं, Gondwana land, ठीक है तो पहला वाला है अंगारा लेंड या फिर आप बोल सकते हैं इसको लॉरेंशिया और दूसरा वाला पार्ट है गोंडवाना लेंड और इन दोनों के बीच में हमारा क्या आ गया टेथिस सी यह देखिए इन दोनों के बीच में आ गया टेथिस सी तो यह जो पार्ट है यह प तुकड़ा बन गया जो Northern Hemisphere और Southern Hemisphere हम बोलते हैं वही ये दोनों पार्ट है मतलब आगे जाके अभी Northern Hemisphere और Southern Hemisphere बन जाएगा तो देखिए इसके बाद क्या हुआ दो पार्ट में हमारा टुकड़ा बंट गया पहला पार्ट आपका हो गया उपर वाला पार्ट जो की है जिसमें आपका Northern America है और नीचे वाला पार्ट में आपका Southern ऐसे मतलब Southern America तो Northern America का उत्तरी भाग ये है दक्षिनी भाग तो Southern America नौर्दन अमेरिका और ये जो उसके उपर वाला अरिया है इसको हम बोलते हैं Alaska और ये Greenland वगएरा जो इरिया Greenland का एरिया है जैसे कि जो हमारा Nordic Countries है नौर्वेग, Greenland ये सब इस पार्ट में आ जाता है और इसके बाद ये वाला पार्ट जो बड़ा वाला पार्ट है ये है Total इसको बोलते हैं Eurasia पहले भोलते थे इसमें यूरोप से मिलकर बना एसिया तो बन गया यूरेशिया यूरेशिया अमर कैसा बना यूरोप और एसिया का यूरोप और एसिया बनके बना यूरेशिया तो उपर वाला पार्ट है अंगारा लेंड लॉरेंशिया और नीचे वाला गोंड वाना लेंड यह बेसिक जानकारी आपको बिल्कुल पतावना चाहिए तो यह आप बिल्कुल नोट कर लीजिए यह पहला वाला पार्ट आप न हम कैसे पढ़ेंगे देखिए पहले हम यूनिवर्स से जाएंगे देखिए मैं यहां पर लिख दिया हूं अपना स्ट्रक्चर पढ़ने का स्ट्रक्चर लिख दिया हूं यहां पर दिखिए जैसे कि पहले हम यूनिवर्स से जाएंगे यूनिवर्स से होते हुए हम जाएंग कहां गैलक्सी में यूनिवर्स पहले पढ़ेंगे यूनिवर्स पूरा ब्रह्मान्ट है मतलब यहां पर क्या लिख्या है देखिये टोटलीटी ऑफ एवरिथिंग दाट एकजिस्ट मतलब जो भी इस ब्रह्मान्ट में है सारा चीज क्या कहलाता है यूनिवर्स तो universe से होते हुए हम जाएंगे अपने galaxy में जो की है milky way galaxy हमारा galaxy इसके बाद galaxy से हम गुसेंगे stars galaxy के अंदर क्या होता है बहुत सारा star होता है तो आपको बता दे रहा हूं देखिए पहले है हमारा universe ठीक है यह वाला पाठ है universe उसके अंदर आएगा galaxy galaxy उसके अंदर आ जाएगा galaxy बहुत सारा ऐसा नहीं कि एक galaxy है बहुत सारे galaxy है millions of galaxy है लेकिन हम सिर्फ अपने galaxy के वारे पढ़ेंगे जो की अर्थ का है जो की है milky way galaxy और उसको हिंदी में solar system हमार galaxy के अंदर क्या जाएगा solar system galaxy को नहीं बोलते हैं galaxy के अंदर आ जाएगा solar system और solar system हमारा कि सेप का है spiral से यह सब आपको जानने के लिए मिलेगा बाद में हम पढ़ेंगे solar system के अंदर हम पढ़ेंगे sun और planets सारे planets जो है आठ planet है हमारे और एक क्या है dwarf planet मतलब अभी वह हमारे मतलब range से बाहर है और बहुत ही छोटा नजर आता है इसलिप सो dwarf बोल रहे है मतलब वह ना के बराबर है जो की है आपका Pluto नवा planet ठीक है तो आठ planets के बारे पढ़ेंगे एक एक करके फिर हम अपने अर्थ के बारे में specially पढ़ेंगे और अर्थ से लेकर हम आएंगे सीधे अपने जहांपे हम रह रहे है मतलब जोग्राफी पढ़ने का एक ये सही तरीका है युनिवर्स से लेके आप आओगे पूरा अर्थ उसके अंदर अर्थ के अंदर आप जाओगे जिस एरिया में आप रह रहा हूँ उस के नजदीक के जो भी चीज जैसे जो भी उसके पास है जो ग्राफिकल फैक्टर्स ठीक है सभी के बारे में आपको नौलेज होना चाहिए तब जा के आप कंप्लीट जोग्राफिक पढ़ रहे हो ठीक है तो यह है जोग्राफिक पढ़ने का एक अच्छा प्रोसेस अच्छा तरीका मेरे हिसाब समय यह मानता हूं तो अब देखिए यूनिवर्स के बारे में देखिए यूनिवर्स जो है इसको हम बोलते हैं पहला पॉइंट पहला पॉइंट देखिया पहला पॉइंट क्या दिखा रहा है आपका यह दिखा हुए टोटालीटी ओफ एवरिटिंग सारा चीज जो भी एकजिस्ट हो रहा है सबकों जीस्ट है मतलब जो भी उपस्तित है प्रेजेंट है सभी को हम क्या बोलते हैं यूनिवर्स ठीक है यूनिवर्स के अंदर क्या क्या है जैसे कि स्टार्स गैलेक्सी प्लैनेट्स उसके बाद बहुत सारे अलग चीज भी है जैसे कि मेटियोराइट्स है एस्ट्राइड्स है कॉस्मिक बेल्ट्स है बहुत सारा चीज है तो यह सब इसके अंदर आता है यूनिवर्स के अंदर आ जाता है इसके बाद हम देखें कॉस्मोलोजी यह डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स है टर्मिलोजी है जो कि एक्जाम म बार आता है तो यह कॉस्मोलोजी कि पूस्मो of cosmos मतलब युउड़ार्ट लोगोGM मतलब टाक मतलब आपको पता है किभी किसी चीज का स्टडी करना मतलब Science इस सटड़ी किसी चीज का पभाए करना जो भी उसको क्या बОक्ट मेद्ग मतलब आप साइन्स नहीं है यह लोगो और यह स्टेड्वी डिस तो इसके बाद कोस्ट्टीन है देखिये कोस्ट्टन क्या है udah कोशेन है यूविवर्स इंडेald एकस्पैंडिंग यूइनिवर्स चैनल भूएअध चॉंट्टन बशू ने तो आफ respecto क्या लिए है और किस लोग हिसाब से हम कालकुलेट करते हैं किस रेट को रहा है हमारा अर्थ और यह जो होता है phenomenon यह है red shift of light red shift of light मतलब जो हमारा visible spectrum है visible spectrum है ना spectrum of colors होता है बहुत सारे spectrum होता है हमारा 7 colors होता है R, G, red, green, blue उसके बाद grey जो की whip-gior है आपका विब-gior होता है ना rainbow का colors तो colors में जो spectrum होता है उसमें red color जो होता है red color का shift होता है light का तो उसको study करके और Hubble's law से calculate करते हम कैसे हमारा universe expand कर रहा है इसके बाद आप देखिए next point आता है आपका galaxy के बारे में तो universe के बारे में इतना चीज जान लीजिए more than enough है ज़्यादा कुछ नहीं आता है इस से ठीक है और एक point universe के लिए है जो मैं नीचे बताऊंगा जो कि अभी मैं आपको छोटा ऐसा बता देता हूं ताराओं को संग्रहित करके हम क्या बनाते हैं एक galaxy बनाते हैं ठीक है galaxy is a vast system of billions of stars उसके बाद इसके अंदर क्या हो सकता है gas clouds हो सकता है mainly क्या होता है hydrogen यह कुछ चिन आता है कौन सा gas maximum होता है hydrogen होता है large number of dust clouds dust particles यह सब होता है और hydrogen होता है next point क्या है 100 billion galaxies आप सोच सकते है 10 to the power 11 10 to the power 11 इतना number of galaxies है हमारे और हर एक galaxy में उतना ही number stars है 10 to the power 11 stars है सोचिए इतना galaxy है और हर एक galaxy के अंदर इतना star है तो total universe में कितना है लगभग on an average 10 to the power 22 estimation की हिसाब से इतने stars हमारी universe में है तो unimaginable है यह चीज ठीक है तो बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक है जोग्राफी अगर आप पढ़ेंगे मतलब imagine करके तो देखिए आपको बिल्कुल मज़ा आएगा पढ़ने के लिए ठीक है इसके बाद हम जानेंगे अपने galaxy के बारे में मतलब जो की है milky way galaxy home of earth हमारा solar system जो है उसका नाम क्या है milky way galaxy मतलब खीर गंगा मंदाकिनी इसका अलग नाम है मैं आपको बताया था इंपोर्टेंट क्या है सेप एक्जाम में पूस्ता है the milky way galaxy is of which shape spiral in shape तो हमारा जो galaxy है earth का उसका सेप क्या है spiral उसके बाद देखिए मैं आपको अभी बताया था उपर क्या बताया था बिग बैंक थियोरी से क्या हुआ है formation हुआ है universe का दिखे लिखा है origin of universe explained by big bank theory ठीक है big bank theory से universe का origin हुआ है किससे हुआ है big bank theory से ठीक है और form इसके बाद क्या लिखा है origin of universe explained by big bank theory ठीक है और क्या है यह 5 billion years पहले years के बाद okay big bank theory के 5 billion years के बाद बोला जाता है कि यह origin का universe हुआ है मलब universe का evolution हुआ है origin हुआ है next point यह जो formulation हमारा किया गया है यह postulate जो दिया गया है big bank theory का important है किस ने दिया है किस ने दिया है George George लेमा टायर जो कि बेल्जियम से है यह दिख रहा है आपको यह दिखिए George लेमा टायर जो कि बेल्जियम से है इन्होंने postulate और formation दिया था big bank theory का इसके बाद दिखिए next point क्या है nearest star हमारा nearest star मतलब स्वारी nearest star नहीं nearest galaxy हमारे जो अर्थ है अर्थ के सबसे नजदीक जो galaxy है उसका नाम क्या है दिखिए याद रखिए यह सब चीज factual points है direct question आ जाता है एक्जाम में एंड्रो मेडा एंड्रो मेडा जो है nearest galaxy है हमारे अर्थ से कितना डूरी है इसका distance कितना है two five three seven million light years light years यह मत समझना है कि यह मतलब रोश्नी दिखा रहा है से नहीं light years यह है distance जब हम astronomical चीजों को measure करते हैं तो उसका distance हम light years में लेते हैं उसका unit light years होता है next आता है आपका big bang theory big bang theory को आरे में कुछ मोटी मोटी बाते जान लीजिए जैसे कि big bang theory देखिए all matter in universe जितने भी हमारे universe में जो भी matter था जो भी पदार्थ था मैं आपको हिंदी में बता दे रहा हूं जो भी पदार्थ था वो एक lumped lumped मतलब lumped मतलब क्या है मतलब एक गुच है तो उसको बोलते हैं प्राइमेवल एटम तो एक गुच्छा होके था पहले सारा चीज हमारी universe में उसके बाद क्या हुआ big bang theory के हिसाब से क्या हुआ explosion हुआ explosion मतलब अब बूल सकते ना bomb का explosion होता है मतलब क्या होता है फटना एक चीज से ठीक है तो explosion हुआ explosion हुआ उससे क्य stars का cosmic bodies का ठीक है galaxies stars cosmic bodies इन सब का formation हुआ किसके लिए किसके वज़े से explosion के वज़े से जो की कौन बताता है big bang theory बताता है तो यह सब चीज में बोल रहा हुआ हूँ यह questions है नोट कर लीज़े big bang theory क्या है इस चीज जब matter सारा एक concentrated होके एक atom के रूप में था explosion हुआ explosion के बाद क्या हुआ 15 billion years पर explosion हुआ फिर explosion से क्या formation हुआ galaxies, stars, cosmic bodies, cosmic bodies मतलब उलकापेंड आदी जो है न हमारा उलकापेंड जो भी meteorites, asteroids यह सब इसको बोलते हैं cosmic bodies पर जितने भी अलग bodies है stars, planets को छोड़ के तो उसको cosmic bodies बोलते हैं ठीक है यह है big bang theory के बारे में कुछ चीज उसके बाद देखिए क्या है क्या लिखा हुआ है our galaxy located on its aura on cygnus, aura on cygnus मतलब क्या है औरा on cygnus जैसे हर planet अपने orbit के चारों तरफ गुमता है तो अपने orbit में हो गुमता है उसका जो गुमने का path है वो क्या है orbital path है elliptical path है तो उसको हम क्या बोलते है every planet is revolving in its own orbit तो वैसे ही हमारा जो galaxy है मैं बोला था आपको universe के अंदर millions of galaxies है तो हर galaxy अपना एक एक path में घूंब रहा होगा यह तो प्रकृति का नियम है this is the beauty of nature क्या है देखिए इतने सारे बर्मानों है इतने सारे पदार्ते हैं इतने सारे celestial bodies है जैसे कि earth हुआ sun हुआ planets वा लेकिन कोई किसी से टकराता है अगर हर रोज टकराएगा क कोई न कोई तो हमारे यहां पर हर रोज किस कुछ न कुछ होता रहा है तो यह समझे आप तो ऐसे प्रकृति का मतलब रचना किया गया है उपर से इश्वर का दे नहीं है कुछ भी आप बोल सकते है साइंटिफिक कली है जो भी है तो हर एक चीज अपने अपने पाथ में अ आपको याद रखना एक्जाम में डिरेक्ली यह पॉइंट आजाएगा चार ओप्शन में यह ओप्शन आपको दिख जाएगा टिक करके सीधा आगे बढ़ लेना तुरंत ठीक है नेक्स्ट यह स्लाइड का आप ले लिजे स्क्रिंशॉट या फिर नोट करना है कर कुछ भी नोट करने आपको कर लीजिए स्क्रिंशॉट ले लीजिए आपको लेना है तो ठीक है स्क्रिंशॉट ले सकते हैं नोट कर सकते हैं यह तो इनिवर्स का गया गैलेक्सी के बारे में देखिए नोट कर लीजिए स्क्रिंशॉट ले लीजिए पीडिएफ थोड़ा बेसिकली जो है उनका life cycle के बारे में हमको जानना है कि stars का initial stage क्या है फिर उनका final stage क्या है final stage obviously सबको पता होगा जैसे कि stars क्या होता है final stage में collapse होके black hole बन जाता है सब लोग बोलते हैं black hole black hole तो black hole के बारे में तभी अपने जानने का कोशिश क्या होता है तो अब हम जानेंगे वो चीज देखिए stars के बारे में जो उनका formation है जो उनका maximum life cycle है कब end होगा कब start होगा वो जो limit है limit मतलब कितना time time limit कितना time तक उनका life cycle रहेगा life span रहेगा तो उस चीज के बारे में सुब्रमनियम चंद्रसेखर करके एक scientist थे हमारे भारत के जिनोंने एक limit decide किया उसको हम क्या बोलते हैं चंद्रसेखर limit देखिए चंद्रसेखर limit तो चंद्रसेखर limit के हिसाब से क्या होगा चंद्रसेखर limit और इनको एक बार ध्यान रख लिजिए जैसे कि static जी के है 1963 में इनको Nobel पुरसकार से सम्मानित किया गया था he got the Nobel Prize in 1963 next so अब देखिए चंद्रसेखर limit में क्या बोला जाता है कि maximum mass of star जो star का maximum mass होता है at its end life मतलब अपने life span life cycle के end point में आखरी stage में जो उसका maximum mass होता है वो क्या बन जाता है white dwarf बन जाता है तो उसको क्या बोलते हैं white dwarf उके उसके बाद क्या होता है वो white dwarf के बाद क्या होता है collapse हो जाता है collapse हो जाता है फिर क्या बन जाता है neutron star और black hole उसको हम बोलते हैं क्या बोलते हैं black hole देखिए उसको हम क्या बोलते है neutron star और black hole यह हम क्या बोलते हैं जब वो collapse हो जाता है next अब देखिए white dwarf के बारे में देखिए white dwarf actually होता क्या है यह एक small size और high density star होता है यह लिखाओ ना small size high density high density मतलब इतना high कि हमारे जो earth के तरब planet है ना जो भी उन planet से भी ज्यादा density इनका होता है और size लेकिन बहुत छोटा होता है बहुत छोटा लेकिन उसके अंदर पदार्थें बहुत परिमान से भरा हुआ है मतलब density high है और जो initial state होता है इन stars का उसको हम बो अछिजा है उपर हैं एक चीज मैंने ठोड़ दिया दिखिये जो formation होता है stars का उसको हम क्या बोलते हैं कैसे वो form होता है मतलब stars किस रूप से present होता है हमारे galaxy में देखिए clumps of dust मतलब dust और gas dust और gas के form में क्या होता है milky way galaxy हमारे galaxy में dust और gas क्या होता है आसपास आके जुड जाते हैं किसके लिए कैसे आसपास आते हैं gravity के कारण तो gravity उनको force of attraction से pull करता है जिसके कारण तो दोनों एक साथ मिल जाते हैं और क्या form करते हैं nebula उसको क्या बोलते हैं nebula ठीक है उसको बोलते हैं nebula और क्या बन जाता है stars ठीक है stars ऐसे बनता है तो question में आ सकता है आपको stars are formed due to what तो option में आ जाएगा due to the mixture of dust and gases forms into nebula then turns to a star ऐसे आ सकता है आपका question में ठीक है next देखिए black hole के बारे में तो black hole क्या बता रहा है black hole एक ऐसा चीज है जिस जो सब कुछ निगल जाएगा सब कुछ निगल जाएगा मतलब आपका जो भी उसके पास जाएगा ना वो कोई बच गे नहीं आ सकता है ठीक है जाएगा तो उसको खा जाएगा ऐसा चीज ब्लैक ओल दीकिए मतलब यहां पर लिखाओ मैं so strong gravitational acceleration इतना strong होता है इतना strong gravitational acceleration होता है कि nothing can escape कुछ भी उससे बच के नहीं जा सकता भाईया सब कुछ निगल लेगा ओ मतलब जो होदा इतना मतलब electromagnetic radiation जो light है उसको भी वह नहीं छोड़ता भाईया किसी को भी नहीं छोड़ता लिखाना मैं मैं इसलिए सब चीजी लिखा हूँ आपको थोड़ा इंट्रेस्स लगे हिंदी में लिख दिया हूँ किसी को भी नहीं छोड़ेगा यह ठीक है तो किसी एक को भी नही चले जाएगा ठीक है तो उसी को बोलता है ब्लैक होल मतलब gravitational एक बात आप थ्यान रखिए कोई भी अगर पूछे ब्लैक होल क्या है ब्लैक होल इस नथिंग बट इस सबस्टैंस और इस यहां कि gravitational acceleration बहुत स्ट्रॉंग है स्ट्रॉंग gravitational acceleration जिससे की यह सब चीज को अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेता है बस यह चीज लिए सौ बात की बात ठीक है नेक्स सम्चलते हैं अभी है जो की है life cycle of a star तो star का जो life cycle लिए थोड़ा नीचे से कट रहा है मैं आपको बता दूँगा देखे स्टार जो है starting में आपको क्या बोला था नेबूला से formation होना था दीखिए आप बोला था नेबूला नेबूला फॉर्म से star बनता है अब दिखिए तो यहां पर life cycle में क्या बता रहा है कि पहले क्या होता है हमारा stellar नेबूला तो पहला स्टेज जो है उसको बोलते हैं stellar नेब स्टार ठीक है stellar नेबूला से हमारा दो चीज बन सकता है या तो बनेगा एवरेज स्टार या तो बनेगा मैसीब स्टार मैसिब स्टार एवरेज स्टार से फिर next stage क्या है red giant massive star से यह क्या है यह है red super giant ने मतलब यह case मान सकते हो यह छोटा वाला case है यह बड़ा वाला case है उसी इसके बाद है आपका planetary nebula मतलब planetary मतलब planets के type planets जो है हमारा जैसे ग्रह हैं उनके ही तरह का nebula बन जाता है फिर last में finally white dwarf बनके रह जाता है ठीक है लेकिन नीचे वाले case में क्या होता है massive होता है मतलब ज्यादा बड़ा होता है और red super giant बनता है giant ना बनके super giant बन जाता है मतलब ज् उसके बाद यह जो state state है इसको बोलते है supernova supernova ठीक है यह मैं आपके लिए लिक देता हूँ थोड़ा देखिए यह जो है मैं आपके लिए लिक देता हूँ तो आपको अच्छा रहा है जो second वाला case है ना उसमें पहले तो बनता है आपका क्या massive star ठीक है massive star उससे बनता है उसक 13 थोड़ा चोटा है इसलिए मैं कम-कम लिख रहा हूँ ठीक है manage कर लीजी थोड़ा आपको बाद में वीडियो अच्छा मिल जाएगा मैं धिरे-धिरे कोशिश कर रहा हूँ setup करने का ठीक है आपको अच्छा बोड और अच्छा मिल जाएगा attention मत लीजे अभी थोड़ा manage की आपको खूब सपोर्ट कीजिए वही सपोर्ट आपको चाहिए आप जैसे मैं देखता हूँ likes कुछ नहीं आता है subscribe नहीं आता है तो मन नहीं करता है मतलब motivation नहीं मिलता है वीडियो बनाने का तो कुछ तो मतलब like अगर subscribe आएगा तभी तो मतलब कुछ मतलब motivate हूँगा ना म आपको शेर कीजिए मतलब एक एक जो भी हो आप जो लोग हैं सबको 10-10 लोगों को शेर कर रहे हैं 10-10 लोगों को शेर करके बढ़ा ही है चैनल बढ़ा ही है तभी आपका मतलब फाइदा में मिलेगा मैं आपको free of course दूँगा एक पैसा नहीं लूँग आपसे बोल रहा हू पीडिएफ में बना रहा हूं उसके बाद आपका जो भी चैनल का सेटिंग्स वगरा है सब चीज थमनेल से लेकर जो भी चीज है मतलब स्टार्टिंग से लेकर सब कुछ मैं ही कर रहा हूं थोड़ा तो टाइम लगेगा ना ऐसा नहीं है कि एक दिन में किसी वेक सपोर्ट चाहिए आप सपोर्ट कीजिए सेयर कीजिए अपने अपने फेस्बूक वाटसाप इंस्टाग्राम सभी जगे स्टैटस डाल दीजिए और मुझे टैग कर दीजिए वीडियो को टैग कर दीजिए बस यह चाहिए तो आप फैमिली बढ़ा ही है आपी का चैनल है बिल्कुल आपको बहुत ही अच्छा चीज मिलेगा मैं वादा करता हूं आपसे ठीक है तो यह देखिए मैं लिक रहा हूं क्या है तो अपन टॉपिक में आते है थोड़ा पहला है देखिए मैसिब स्टेज है मैसिब स्टार उसके बाद है क्या है रेड सुपर जिया नेक् होल तो लास्ट स्टेज क्या है हमारा इसका सुपर नोवा के बाद क्या है सुपर नोवा के बाद है ब्लैक होल ठीक है अब एक पॉइंट जान लीजिए जो हमारा सन है यह कौनसे स्टेज से होके गुजर रहा है सन कौनसे स्टेज से गुजर रहा है सन कौनसे स्टेज से ग से स्टेट में रेट जी एंट में है इसके बाद सन हमारा प्लैनेट प्लैनेटरी नेबूला होगा फिर वाइट डर्फ बन जाएगा सेकेंड वाले केस में सन नहीं है सन उपर वाले केस में ठीक है या धान रखिये और इसका मतलब आप ले सकते हैं स्क्रिंशोट वगरे फिर नोट कर लीजे वीडियो को जो भी है इस पेज को ठीक है और बाकी तो मैं आपको यह पीडियेफ दे दूँगा ठीक है थोड़ा लेकिन आज नहीं मिल पाएगा आइम लगेगा थोड़ा अप नोट कर लीजे अच्छे से ठीक है स्क्रिंशोट ले ले लीजे नोट कर हो तो यह फॉर्मेशन ऐसे हुआ था ठीक है यह बहुत इंपोर्टेंट है यह आपको ध्यान रखना ही पड़ेगा हाँ और एक चीज में आपको शेर करना चाहता हूं इंफॉर्मेशन कि हमारा जो कॉंटिनेंट्स है ना जैसे कि यूरोप हुआ यूरोप हुआ साउथ अमेरिका हुआ अफरीका और यहाँ पर ऑस्टेलिया अगरा हुआ तो यह जो इूरोप है यहाँ पर अटलांटिक खुषिन है यह आतलांटिक खुशल को ईसलाइड हो रहा यह बहुत कम बहुत कम 0.7 mm इस से भी कम micro meter something slide हो रहा है हर साल तो ये थोड़ा-थोड़ा slide हो रहा है जितना हमारा नाकोन बढ़ता है ना तो उतना slide हो तो ये एक natural phenomena चल रहा है और इसके बाद हम छोटा-छोटा topic भी लाऊंगा में जैसे कि कि इस दिन earthquake के बारे में ले आया किसी दिन रिवर्स के बारे में ले आया तो इस तरीके के लाऊंगा आपको कवर होता जाएगा ठीक छोटा-छोटा वीडियो बनाएंगे ताकि आपको देखने में भी अच्छा लगे और टॉपिक कवर होता जाए कुश्चिन भी उससे आ जाएगा एक एक बार में तो कुश्चिन सबाज आए गा तो इस तरीके का मतलब रिवर करेंगे तो पूरा रिवर कर ला लेंगे अंडिया का तो पूरा उससे हर कॉश्चिन कवर हो योग तेखिया के में सिर्फ एक ही कमेंटन जो है हमारे मतलब चैनल के सब्सक्राइबर है उन्होंने अगराफिक नहीं बोलते तो बाई डिफॉल्ट मैं कुछ एक बनाता रैंडम ली मतलब हिस्ट्री वगरे से स्टार्ट करता हूं आप कमेंट कीजिए ना अगर मैं सोच रहा हूं हिस्ट्री का कुछ स्टार्ट करूं अब कुछ सपोर्ट कीजिए खूप शेयर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बिल्कुल आपको मिलेगा अच्छा मैं वादा से बोलता हूं आपको एक्जाम में बिल्कुल मिलेगा मतलब ऐसा नहीं कि टुदी पॉइंट है सब एक्जाम के रि अपना ध्यान रखिए ख्याल रखिए और ज्यादा बाहर मत जाएए खूप पढ़ाई कीजिए मनलगा के पढ़ाई कीजिए वेकंसी आ रहा है अभी फिलाल में आईवी पीस प्यू का नोटिफिकेशन भी निकला है जो कि मैं उसके पर वीडियो बनाना भूल गया हूं ट इंट्रेस्टेड हैं बैंक के बच्चे हैं आप लाइक कीजिए बिल्कुल तो एकंसी आ रहा है आप अपना ध्यान रखिए ठीक है खुश रही है बस और गॉड ब्लेस यो थैंक यू लाइक शेयर सब्स्राइब बिल्कुल कर दीजिए थैंक यू